नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार की राजनीति के चाणक्य कहे जाने वाले और जिन्हें लोग शेरे बिहार के नाम से भी पुकारते हैं, राजद के सुप्रीमो lalu prasad yadav अब सिंगापुर में अपना इलाज कराने के बाद छिहत्तर दिनों के बाद delhi पहुंच गए हैं। शनिवार की शाम वो delhi पहुंचे और उसके बाद से ही RJD के कार्यकर्ताओं में वो जोश अब देखने को मिल रहा है कि अब बिहार की राजनीति में एक बार फिर से बहुत कुछ बदलेगा, क्योंकि इंतजार बहुत सी चीज़ों का हर कोई कर रहा है। बिहार की राजनीति में इधर भी काफ़ी ज़्यादा उथल-पुथल देखने को मिल रहा था। भले ही lalu prasad yadav अभी बिहार नहीं आने वाले हैं, delhi में ही मीसा भारती के यानी अपनी बेटी के सरकारी आवास पर रुके रहेंगे, लेकिन delhi से भी किस प्रकार वो बिहार की राजनीति को प्रभावित कर सकते हैं ये कोई बताने वाली बात नहीं है। किस प्रकार से delhi में ही रहकर उन्होंने बिहार की में सरकार बदल दी, ये भी हम सबने देखा। पिछले वर्ष जब अगस्त के महीने में बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी, उसके बाद से कई चीज़ों को लेकर बातें चल रही थी। Tejashwi यादव के मुख्यमंत्री बनने को लेकर भी काफ़ी कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन ऐसा लग रहा था कि बिहार में महागठबंधन की सरकार है, BJP अब बैकफुट पर नजर आएगी, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आया। तीन सीटों का उपचुनाव हुआ, जिसमें से दो सीटों पर BJP ने जीत दर्ज किया, जबकि एक सीट मोकामा की अनंत सिंह की बदौलत RJD के हाथ आई। ऐसे में ये अनुमान लगाए जाने लगे कि क्या नीतीश कुमार के साथ गठबंधन करके RJD ने गलती कर दी। लेकिन देखिए, बिहार है और वो भी बिहार की राजनीति, दो चाणक्य एक ही गुट में है। एक तरफ शातिर दिमाग वाले नीतीश कुमार हैं, तो वहीं दूसरी तरफ चाणक्य कहे जाने वाले lalu prasad yadav हैं। अब RJD जेडीयू के साथ सात दलों का ये महागठबंधन 25 फरवरी को पूर्णिया में यानी सीमांचल की राजधानी में एक बड़ा आयोजन करने जा रहा है। विपक्षी एकता या कहिए कि महागठबंधन की एकजुटता का वहां प्रदर्शन भी होने वाला है। लेकिन उससे पहले भी कई चीज़ें अभी देखने को मिल रही है। एक तो जेडीयू के अंदर ही काफ़ी ज़्यादा उथल-पुथल मचा हुआ है। उपेंद्र कुशवाहा ने बगावती तेवर अपना लिया है, साथ ही साथ उन्होंने Tejashwi यादव को नेता मानने से इनकार कर दिया है। अब ऐसे में जो डील की चर्चा छिड़ गई है और Tejashwi यादव के CM बनने को लेकर जो चर्चा चल रही थी, अब वो ठंडे बस्ते में चली गई है। लेकिन अब lalu prasad yadav सिंगापुर से delhi लौट आए हैं। बिहार ना भी आए तो delhi से बैठकर वह कैसी राजनीति करते हैं, ये हम सब बहुत पहले भी देख चुके हैं। लेकिन सवाल यही है कि क्या बिहार में जिस मकसद के साथ महागठबंधन बनाया गया था वो उसमें कामयाब होगा या नहीं होगा। उपचुनावों में पलड़ा BJP का भारी नजर आया। 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारी अब महागठबंधन के तरफ से की जाने लगी है और उसी के रूपरेखा के तौर पर अब 25 फरवरी को पूर्णिया में एक बड़ी रैली का आयोजन किया जा रहा है। खबर यह भी है कि वर्चुअल मोड में lalu prasad yadav भी हो सकता है कि उस दौरान जनसभा को संबोधित भी करें, लेकिन इन सब के बीच चर्चा बहुत कुछ को लेकर चल रही है। बिहार में राजनीति हमेशा धीरे-धीरे बदलती नजर आती है। एक समय महागठबंधन मजबूत नजर आता है तो दूसरी तरफ कभी-कभी BJP भी अपना पांव पसारते दिखाई देती है। उसी 25 फरवरी को अमित शाह भी अब बिहार के दौरे पर रहेंगे। वो वाल्मीकि नगर से बिगुल फूकने वाले हैं। वैसे भी BJP ने सरकार यहां पर खोते ही अपना पांव जमाना शुरू कर दिया। लगार, लगातार राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और अमित शाह बिहार के दौरे पर दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में lalu prasad yadav का स्वस्थ होकर भारत लौट आना कहीं ना कहीं महागठबंधन के लिए सुकून का पल जरूर है, लेकिन सबसे ज्यादा जो इंतजार है वो RJD कार्यकर्ताओं को है कि आखिरकार जिस डील की चर्चा लगातार छिड़ रही है और जिस Tejashwi यादव को मुख्यमंत्री बनाने की बात चल रही थी, आखिरकार ये कब होगा? Tejashwi के सर पर सेहरा मुख्यमंत्री का कब बंधेगा? हर तरफ चर्चा ये जरूर है, लेकिन देखना होगा कि अब भारत लौटने के बाद lalu prasad yadav कैसी अपनी राजनीतिक चाल चलते हैं। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।